Hello everyone, this is Stuti Gupta, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ करी पत्ते के बारे में। करी पत्ते को मोस्टली साउथ इंडियन खाने में खुशबू बढ़ाने के लिए यूज किया जाता है। आपको हर घर की किचन में ये मिलेगा ही। इसे मीठा नीम के नाम से भी लोग जानते हैं। ये केवल आपकी सब्जियों की खुशबू ही नहीं बढ़ाता है, बल्कि इसमें होते हैं ढेर सारे न्यूट्रिएंट्स और आपकी ब्यूटी के लिए ये बहुत बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं। karripatta ठंडी तासीर का होता है और इसके साथ ही साथ इसमें पाया जाता है calcium, phosphorus, iron, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin E, ये सभी विटामिन्स पाए जाते हैं इसमें। और साथ ही साथ ये पाचन संबंधी विकारों को भी दूर करता है। सुबह खाली पेट आप इसको चार से पाँच पत्ते खाते हैं तो इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं ये मैं आज आपको बताती हूँ। सबसे पहली बात, karripatta खून की कमी से छुटकारा दिलाता है। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आप खाने में इसको, अ, करी पत्ते का प्रयोग ज़रूर करें। इसमें भरपूर मात्रा में आयरन होता है और आयरन आपके शरीर खून बढ़ाने में हेल्प करता है। अगर आप अनीमिया से पीड़ित हैं सब्जियों तो आप सब्जियों में जैसे धनिए को ऐड करते हैं वैसे ही करी पत्ते को ऐड करें। साथ ही साथ रोज़ सुबह एक खजूर और दो से तीन पत्ते खाली पेट खाएं, इससे आपकी कुछ ही दिनों में खून की कमी दूर हो जाएगी, आयरन लेवल हाई हो जाएगा, इससे कि अनीमिया की संभावना भी खत्म हो जाएगी। karripatta आपके liver को मजबूत बनाता है। अगर गलत खान-पान और अल्कोहल की वजह से आपका liver कमज़ोर हो गया है या फैटी liver या सिरोसिस की प्रॉब्लम हो गई है तो आप karripatta खाएं और ये आपके liver को मजबूत बना सकता है। अगर आपका liver कमज़ोर है तो आप karripatta सुबह खाली पेट खाएं, गर्म पानी के साथ पाँच से छः पत्ते, अ, लें तो आपका liver बहुत ही जल्दी डिटॉक्सीफाई हो जाएगा, डिटॉक्सिन्स उसमें से निकल जाएंगे। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा दोस्तों बताइएगा, और कैसे karripatta liver को ठीक कर सकता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो please hit the like button and share with family and friends. और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो please subscribe my channel and press the bell button ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। So thank you so much, bye bye.